आज मैंने कहा एक छोटा सा farm tour रिकॉर्ड किया जाए, तो हम इस समय रेजिडेंट काउ शेड के बाहर खड़ा हूँ मैं। ये जो अंदर जा रहे हैं दिनेश और कमल गए हैं। तो जो गाय हमने अडॉप्ट कर लिया या इस समय तो फ़िलहाल क्लिनिक का ओवरफ्लो भी यहाँ पे है। तो ये ज़रा सा जो मैदान है ये हमें गांव के एक भाई साहब ने दे रखा है ताकि हम इस्तेमाल कर सके। तो यहाँ पे गाय जो है थोड़ा पैर फैला लेती है। बाकी जहाँ हमारे पास थोड़ी भी खाली ज़मीन होती है ना, वहाँ हम गाय के लिए घास उगा लेते हैं। ये है हमारा ग्रीन हाउस। तो यहाँ पे हम मिर्चियाँ उगा रहे हैं और इसी मिर्ची की हम हॉट सॉस बना के अभी बेचना शुरू कर रहे हैं। अगर आपको दिख रहा हो तो एक छोटा सा फूल इस आड़ू के पेड़ पे लगा है, अनाउंस कर रहा है कि भाई स्प्रिंग बसंत आया कि आया। ये हमारे मौसमी के एक दो पेड़ लगे हैं। पंजाब में एक्चुअली हमारे एक घोड़ा अडॉप्ट हुआ था, तो वहाँ पे उन्होंने हमें ये पेड़ जो है गिफ्ट दिए थे। बाय the way यहाँ पे मैं खड़ा हूँ, मैं आपको ओरिएंट कर दूँ, मैं खड़ा हूँ बंगलोज़ के सामने। तो ये हमारे Mud Bungalows हैं। अब ये जो बंगलोज़ हैं ये हमने बनाए तो फार्म स्टे के लिए थे कि भाई हमारी एक एडिशनल इनकम हो जाएगी, पर हमारी टीम इतनी बढ़ गई है और भारत के हर कोने से आके लोग जुड़े हैं, तो अब ये वो लोग यहाँ पे रहते हैं। और बंगलोज़ के सामने ये जो खेत है ना, इसमें हम सिर्फ गाय के लिए घास उगाते हैं। तो वैसे तो बाहर भी हमारे पास कुछ एकड़ हैं जो गांव में लोगों ने हमें दे रखे हैं, पर हम यहाँ पे उगानी शुरू कर देते हैं क्योंकि वहाँ तो लोगों के साथ चलना होता है। तो जो बीज हम बचाते हैं, जो हम घास उगाते हैं, उसका बीज भी हम यहीं बचाते हैं। और इस समय जो उगी हुई है ये है जॉय, ओट्स कहते हैं इसे। तो ये इसके ओट्स आ गए हैं। अब ये हम बीज जो है बचा के रख लेंगे, अगले साल हमारे काम आएंगे। और जो बीच बीच में पीले पीले फूल दिख रहे हैं ये तो अपने आप सरसों निकल आई है। ओह, ये शाइनी है, शाइनी हमारी एनरिचमेंट देखती है, एनिमल एनरिचमेंट देखती है। अब हम जा रहे हैं अपने, ये हमारा योग एरिया या आप इवेंट्स एरिया कह लीजिए। अब इसका जो फर्श है ना वो सीमेंट की टाइलों से है जो रेत में लगी हैं, ताकि पानी सीप कर जाए। अब जैसे जैसे विश्व में पानी की समस्या हो रही है, बहुत ज़रूरी है कि वाटर टेबल रिचार्ज हो, पानी जो है बारिश का उसको आप धीरे करें और नीचे जाने दो। तो जितनी सीमेंट की कंस्ट्रक्शन होती है उतना वो पानी को रोकती है। और इसकी जो छत है, अब ये देखिए, ये भगवान ने खुद ही, या भगवान में नहीं विश्वास रखते तो कुदरत ने खुद ही बांसों की बना रखी है। और ये हमारा सबसे सुंदर एरिया है। जब भी मुझे थोड़ा एकांत चाहिए होता है तो मैं यहाँ आ जाता हूँ। बाकी जहाँ पे हमारा कुछ नहीं उगता वहाँ पे हम हल्दी लगा देते हैं, अभी तो निकली नहीं है, पर ये हमने मल्च करके रखी हुई है। ये कूल का पानी है जो हमारे फार्म में रिश्ता रहता है, तो हमने अंदर ही नालियाँ खोद रखी हैं जिससे इसको निकासी मिल जाती है। अब मैं जो जा रहा हूँ इधर जा रहा हूँ घर की तरफ। तो ये बिल्डिंग हमने सबसे पहले बनाई थी, इसका ये कमरा पत्थरों का है, इसमें मैं रहता हूँ। इसके अलावा जो एक और कमरा पत्थरों का है वो है किचन, और बाकी जो सारा है ये मिट्टी की ईंट का बना है। तो ये सबको जो आपको लकड़ी दिख रही है ना, थमियाँ कहते हैं इसे हम, लकड़ी हो गई या जो नीचे वाले पत्थर हैं, ये सब हमने पुराने खरीदे थे जैसे जैसे पुरानी बिल्डिंगें टूटती हैं। तो ये कमरा मेरा है, फिर शिवानी जी का और जो का, शिवानी का जो कमरे का दरवाज़ा है वो सबसे सुंदर है। ये एक रशिया से एक वॉलंटियर आई हुई थी विक्टोरिया, उन्होंने पेंट किया है। तो ये सब दरवाजे जो हो गए लकड़ी के, जो पुरानी खिड़कियाँ, ये सब कुछ हमने आर्मी जंक यार्ड्स, पुरानी बिल्डिंगों से खरीदा है। बाय the way मेरा दूसरा अटैम्प्ट है, पहला अटैम्प्ट मैं फ़ोन पे करा था, उसमें मेरी बैटरी यहीं पे ख़त्म हो गई थी। ये हमारा मीडिया ऑफिस है। ये सारे दरवाजे सारे विक्टोरिया ने पेंट किए हैं। ओह, चैतन्य भी है यहाँ पे। चैतन्य हमारे फिल्म मेकर हैं, तुषार हमारे फिल्म मेकर हैं, और अब तो एनिमेटर भी आज ये एनिमेशन बना रहे हैं। खैर, अब यहाँ पे हमने ये जो सारी जो है ना हमारी दीवारें अट्ठारह इंच की दीवारें हैं, तो यहाँ पे अलमारी थी, तो वो अलमारी हमने तोड़ दी, उसका दरवाज़ा रखे रखा और इस ऑफिस को साथ वाले कमरे से जोड़ दिया। ये है हमारा प्रोडक्ट्स का कम्युनिकेशन ऑफिस। यहाँ से बाहर निकलते हैं। आह, ये रवीना बैठी है। बहुत से लोग धूप में ही काम करना प्रेफर करते हैं। अब ये जो हमारे घर की कंस्ट्रक्शन है ना, मैं बता दूं, ये सोलर पैसिव है। तो यानी कि अब जिस दिशा में मैं देख रहा हूँ ये है दक्षिण, और सर्दियों में जो धूप है पूरी पोर्च में आ जाती है, आप देख ही रहे हैं, और कमरे के अंदर तक। लेकिन गर्मियों में पोर्च जो है उस पर पूरी छाया रहती है। ये इशिता है, मैं वही जोक दोबारा दोहराऊंगा, अगर आपकी ईमेल या फ़ोन का रिस्पॉन्स दे रही है या नहीं, वो यही है। रीना, रीना हमारे पड़ोस में ही रहती हैं और अब प्रोडक्ट्स के साथ काम करती हैं। इस समय शायद मेरे ख्याल से पुराने जूट का कोई, आप क्या बना रहे हो?
जूट का पाउच है
पाउच बना रहे हैं। ये जो अंदर गई हैं फटाफट, ममता दीदी, आह शिवानी, शाइनी अगेन। ममता दीदी हमारी शेफ हैं। वीना हमारा जो है कैफे देख रही हैं। अब हमने अंदर ही छोटा सा कैफे शुरू किया हुआ है स्टाफ के लिए। तो ये हमारी किचन है, ये स्लेट की बनी है सारी, ये सोलर पावर्ड है, ये सारी स्लेट की बनी है, इसमें कोई सीमेंट नहीं होता, कुछ नहीं होता, एक के ऊपर एक चक्के रखे हुए हैं। तेंजिन जी, तेंजिन जी हमारे यहाँ सबसे लेटेस्ट एडिशन है हमारी मीडिया टीम में। मैं आपको क्विकली फार्म की एक झलक दिखाता हूँ, फिर फटाफट एनिमल एरिया में चलते हैं जिसमें आप लोग सबसे ज़्यादा इंटरेस्टेड रहते हैं। तो ये सारा हमने सरसों लगा रखा है ताकि तेल के लिए। ये सारे जो पेड़ हैं ये ढके हुए थे क्योंकि फ्रॉस्ट हो रही थी। अब इनको हम इनका कवर हटा देंगे। ये पपीते के पेड़ हैं, ये फ्रॉस्ट में एकदम गल जाते हैं। जो इतने वो इसमें काफ़ी बड़े बड़े पपीते लगे हैं। एक तो हमने आज तोड़ा है, उसका पपाया सैलड बनना है। मैं देखता हूँ अगर चूल्हे पे उसका काम चल रहा है तो।
तो पाया सैलड हो गया दीदी? बन गया, ओके। बाय the way ये हमारा चूल्हा है, यहाँ सारा हमारा खाना बनता है। और अब इसके बाद मैं आपको सीधा एनिमल एरिया में ले जाता हूँ और वहाँ पे टूर हम समाप्त करेंगे। थोड़ा आपको भी आइडिया लग जाएगा कौन सी चीज़ कहाँ है, ताकि जब हम अपडेट्स में आपको बताते हैं कि मैं इस समय यहाँ हूँ वहाँ हूँ, तो थोड़ा आपके लिए विजुलाइज करना भी आसान रहेगा। बाय द वे ये जो सारी पराल और चील की पत्तियाँ नीचे सूख रही हैं, ये इसलिए क्योंकि ये काउ बेडिंग के लिए इस्तेमाल होती है। तो ये अब मैं आ गया हूँ हमारे रिकवरी एरिया में। तो हमारे रिकवरी एरिया में ही छोटा सा क्लिनिक है। भगवान ने चाहा तो बहुत जल्दी ये एक बड़ा ट्रॉमा सेंटर फार्म से आधा किलोमीटर की दूरी पे बन जाएगा। तो यहाँ पे जो भी गाय बैल बछड़े हैं, ये वही हैं जो यहाँ रिकवर होने आए हैं, सिवाय टोफू जो है, टोफू हमारी परमानेंट रेजिडेंट है और ये फर्स्ट हाफ में यहाँ होती है क्योंकि ये हमारी ऑफिशियल ग्रीटर है। ठीक है टोफू, मैं अभी टूर पे हूँ। डॉक्टर अंकित जो हमारे मास्टर सर्जन है <laughs> एंड जो animal welfare मैनेजर। ये चरणदास हैं। चरणदास इतना अभी फ्रेंडली नहीं है पर होपफुली हो जाएगा। ये रहे साहिल। बाय द वे आज ही हमें किसी ने कहा है कि वो हमें लॉन्ड्री मशीन डोनेट कर रहे हैं, तो ये लॉन्ड्री पाइल्स अब बहुत जल्द हट जाया करेंगे। ये जो हमारा काउ शेड है ना, ये हमारा रिकवरी वाला काउ शेड है। तो जो भी यहाँ पे गाय बैल होते हैं वो वो होते हैं जिन, जिनका, जिनका इलाज चल रहा है। ये सारे मैट्स हमने दिल्ली से मंगा रखे हैं ताकि उनको ठंड ना लगे। हमें और मैट्स चाहिए पर वो जो दिल्ली वाले सप्लायर है वो उठा नहीं रहे, पंजाब वाले सप्लायर का जो मैट है वो पतला है। ओह and of course finally Radha, जिसका, जिससे हर कोई मिलना चाहता है हमेशा जब भी हम फेसबुक लाइव पे जाते हैं। हो क्या? ठीक है, थैंक यू। तो मैंने आपको छोटा सा टूर दे दिया। बाकी ओ बाय द वे ये, ये जो, ये जो बड़ा सा आम का पेड़ है ये हमारे फूड फॉरेस्ट में। अरे यार मैं आपको दिखाई देता हूँ यहाँ पे, यहाँ तक तो आ ही गया हूँ मैं। हमारा फूड फॉरेस्ट जो है कोई ऐसा नहीं है हमने बड़े सिद्धांत फॉलो किए हैं इसको बनाने के लिए। हमने तो बस ये किया भाई जहाँ से हमें पेड़ मिल गया, कोई जो जंगली उगाते हैं, हर कोई पेड़ हमने पास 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 लगा दिया और हम देख रहे हैं कि कौन सा पेड़ चलेगा कौन सा नहीं। और जब तक यहाँ पे ये अभी फूड फॉरेस्ट इस्टेब्लिश हो रहा है तब तक हम ऐसा करते हैं भाई थोड़े बहुत आलू लगा दिए, या जहाँ पे धूप आती है और जहाँ धूप नहीं आती वहाँ थोड़ा हमने ये लहसुन लगा रखा है। और जगह जगह यहाँ पे वही है भाई गन्ने लगा दिए, मोरिंगा लगा दिया, अ, केले लगा दिए। ठीक है, थैंक यू. आई नो काफ़ी लंबा वीडियो था बट आई होप आपको पसंद आया होगा।